प्रधानमंत्री के एक राष्ट्र एक मंडी का सपना अब साकार होता दिख रहा है। अब छोटे व्यापारी भी देश के किसी भी हिस्से से व्यापार कर रहे हैं। इसकी बड़ी बानगी पूर्णिया में देखने को मिली है। यहाँ गुजरात के किसानों का प्याज पूर्णिया पहुंचने लगा है, जिससे सीमांचल के लोगों को सस्ते दामों पर न सिर्फ प्याज मिलेगा बल्कि बड़े पैमाने पर मजदूरों को भी रोजगार मिलेगा। पूर्णिया जंक्शन पर खड़ी मालगाड़ी लगभग तीन साल के बाद गुजरात से प्याज लेकर आई है। वहीं इससे पहले ट्रक के जरिए प्याज आता था और ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन के चलते लोग महंगे दामों पर खाने को मजबूर थे। वहीं प्याज व्यवसायी सुरेंद्र भगत ने कहा कि इलाके में प्याज सात से आठ रुपए सस्ता मिलना शुरू हो गया है।
साल के बाद हमारा कोसी सीमांचल पूर्णिया में रैक का दोबारा चालू हुआ और इससे हम लोगों को जो डेढ़ करोड़ जनता है इसको पाँच से छः रुपया किलो का डायरेक्ट बेनिफिट है, फ़ायदा है। चूँकि एक रुपया पचास पैसा में ये रेक आया गुजरात से और यही जगह से गुजरात से सात रुपया किलो ट्रक से भर आता है। ये साढ़े पाँच रुपया सीधा जो हमारे जनता है इसको फ़ायदा होता है, मैं और हो रहा है।
अच्छा, ये जो किसान बिल पास हुआ है उसका असर है क्या?
जी, जो किसान बिल पास हुआ है उससे बहुत अच्छा फ़ायदा हुआ, जो हम वहाँ जाके किसान से सीधा प्याज खरीद सके और ये किसान से प्याज खरीद के लाया हूँ। ये बहुत ही अच्छा मतलब किसान बिल पास को मैं बहुत अच्छा मानता हूँ। लेकिन कहीं कहीं सर, कहीं कहीं किसान बिल पास होने में प्रॉब्लम आ रही है। जैसे नासिक, नासिक में प्याज की बहुत बड़ी मंडी है, तीन सौ पैंसठ दिन वहाँ से रेक आ सकता है। लेकिन पहले भी बताया हूँ कि वहाँ पे ये सुविधा गुजरात वाली नहीं है। वहाँ पे कुछ बिचौलियों लोग दस परसेंट, बारह परसेंट, चौदह परसेंट, तेरह परसेंट एक्स्ट्रा मांगते हैं, जो नहीं देने पे वहाँ मुझे रेक नहीं लोड करने दिया जाता है।
रेल के माध्यम से आए प्याज के बड़ी खेप से मजदूरों में खुशी है। लॉकडाउन के समय इनके पास कोई रोजगार नहीं था, लेकिन प्याज आने से लगभग 400 मजदूरों को रोजगार मिलेगा।
आज मंगवाया गया है।
फिर से, फिर से, फिर से, फिर से लीजिए,
लॉकडाउन में बैठे हुए थे ऐसा
हाँ, लॉकडाउन में बैठे हुए थे।
फिर से बोलिए।
बताइए पूरी बात बताइए।
हाँ, तो यहाँ प्याज का रेख नहीं आ रहा था, अब प्याज का रेख तीन साल के बाद मंगाया गया है। इसमें सब मजदूर को भी फायदा होगा और व्यापारी को भी फायदा होगा। तो इसमें सबको सुविधा अनुसार यहाँ पर काम हम लोग कर रहे हैं।
मजदूर को फायदा होगा?
मजदूर को भी फायदा होगा।
क्या नाम हुआ आपका?
अरुण पासवान।
यहाँ जो प्याज का रेख आया तो हम लोग का मजदूरी जो है ना मिल गया साढ़े चार सौ आदमी का, और इसी तरह आते रहेगा तो हम लोग मजदूर का रोजी रोटी चलते रहेगा।
लॉकडाउन में बैठे हुए थे आप लोग?
हाँ, लॉकडाउन में बैठे हुए थे, लेकिन मोटा मोटी रेख आता था, उसी में से नम, नमक रोटी चल रहा था।
इस बार रेक आया है तो खुशी है।
हाँ,
हाँ, रेख आया तो हम लोग खुशी हैं।
कितने मजदूरों को फायदा होगा?
ऐसे इसी तरह आते रहे।
कितना?
कितने मजदूरों को फायदा होगा?
हाँ, यहाँ चार सौ मजदूर हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
सुरेश पासवान।
सरकार के एक राष्ट्र एक मंडी का असर है कि अब बड़ी संख्या में मजदूरों को रोजगार मिलेगा और सस्ते दरों पर लोगों को प्याज मिल पाएगा। साथ ही अब प्याज लोगों को भी नहीं रुलाएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए पूर्णिया से अमित की रिपोर्ट।